Good morning all of you. आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। सब लोग हमें कमेंट करके बताइए, क्या आप मुझे सुन पा रहे हैं? मेरी आवाज़ आ रही है आप सब तक? Rambali Chauhan, Vipul Saraf, good afternoon, very very good afternoon सभी लोगों को। सब लोग बताइए कमेंट करके, क्या आप हमें सुन पा रहे हो? सभी लोग बताइए फटाफट। बहुत अच्छे, नमस्ते सभी लोगों को, नमस्ते। सब लोग शेयर कर दीजिए। तो वेलकम टू अड्डा 24/7, ठीक है। आप सभी लोगों को बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम सीधे टॉपिक की बात करेंगे। आज हमारे यहाँ लास्ट एमसीक्यू है, जिस एमसीक्यू पे हम लोग क्या करेंगे, मतलब आज लास्ट एमसीक्यू आप लोगों को कराएंगे, यूट्यूब पे भी वाईटी पे भी होगा, ठीक है। हम्म, गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून भी हो रहा है, गुड मॉर्निंग भी हो रहा है, नमस्ते नमस्ते, गुड परफॉर्मेंस। देखो बेटा, आप लोगों के लिए कुछ पहले तो हमारी आपकी जो है, आज हम लोग क्या कहते हैं, इस बैच से बिछड़ जाएंगे। तो उम्मीद है कि हम इस बैच से ही बिछड़ेंगे, लेकिन हम एक दूसरे से नहीं बिछड़ेंगे। क्यों, मैं सही कह रहा हूँ? बोलिए। आज दो मिनट बातें कर लेते हैं। आज क्या कहते हैं, इस बैच में लास्ट मुलाकात है। बोलिए कि ऐसा होगा कि अब आप तुम लोग हमें सब लोग भूल जाओगे, हैं? भूलोगे तो नहीं, मुझे उम्मीद है। और क्या कहते हैं, हम भी आप लोगों को भूलने वाले नहीं। एक और कहावत है, कहते हैं ना कि स्टूडेंट भले अपने टीचर को भूल जाए, लेकिन एक टीचर अपने स्टूडेंट को कभी नहीं भूलता है। ये फैक्ट है। और आप सभी लोगों को मेरे तरफ से झबुआ भर की शुभकामनाएं और झबुआ भर भर के आशीर्वाद कि आप सब लोग झंडे गाड़ के आए पेपर में, सबका सिलेक्शन हो, सभी मास्टर बने। ये आशीर्वाद के साथ आज शुरू करते हैं, समझ रहे हो? हाँ, सच में आज हम भी थोड़ा इमोशनल हैं, क्योंकि होता ना इतने दिन से थोड़ा लगाव हो ही जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं भाई, देर ना करते हुए। हाँ, तो हम लोग आज केमिस्ट्री के कुछ टॉपिक के बारे में डिस्कशन करेंगे। टॉपिक क्या मतलब है कि ये कह दें कि इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट फैक्ट हम बताएंगे क्या-क्या होते हैं। तो सबसे पहले हम्म सबसे पहले हम पीरियोडिक टेबल के कुछ फिजिकल प्रॉपर्टीज पूछी जाती हैं, उनके बारे में डिस्कस करेंगे। तो पीरियोडिक टेबल में फर्स्ट ए ग्रुप जो होता है उसमें कौन-कौन से होते हैं? Hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, francium. ये ये फर्स्ट ए ग्रुप के क्या हैं? एलिमेंट होते हैं।
सर आज सिर्फ क्वेश्चन ही दीजिएगा। हाँ, सब फैक्ट कराएँगे, इंपॉर्टेंट ही इंपॉर्टेंट चीज़ें बताएँगे, लेकिन कुछ बेसिक चीज़ें जान लीजिए। हमेशा याद रखिएगा, पीरियोडिक टेबल जो है उसमें जब हम टॉप टू बॉटम जाते हैं तो टॉप टू बॉटम में रिएक्टिविटी का परफॉर्मेंस डाउन होता है। जो सबसे ऊपर है उसकी रिएक्टिविटी, उसकी क्रियाशीलता सबसे ज़्यादा होती है और जो सबसे नीचे है उसकी क्रियाशीलता सबसे कम होती है। तो सबसे पहले हाइड्रोजन से रिलेटेड फैक्ट देखेंगे कि कौन-कौन से अपने फैक्ट बनते हैं, कौन-कौन से पूछे जाते हैं। हाइड्रोजन की अगर बात करें तो चलिए शुरू करते हैं। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि सबसे हल्का तत्व कौन सा है तो आंसर क्या होना चाहिए? तो सबसे हल्का तत्व की जब बात करते हैं तो आंसर होगा हाइड्रोजन। सबसे हल्का तत्व पूछा जाए, हाइड्रोजन की अगर बात करें तो हाइड्रोजन एक ऐसा तत्व है जिसके नाभिक में न्यूट्रॉनों की संख्या शून्य होती है। तो इसमें लिख लेना कि नाभिक में न्यूट्रॉन नहीं होते हैं। ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है कि किसके नाभिक में न्यूट्रॉन नहीं होते हैं, तो किसके नाभिक में न्यूट्रॉन नहीं होते हैं, तो किसके नाभिक में, तो हाइड्रोजन होगा। तो ना, नाइट्रोजन सॉरी हाइड्रोजन जो है उसके नाभिक में न्यूट्रॉन नहीं होते हैं। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो न्यूट्रॉन की संख्या की अगर बात करें तो न्यूट्रॉन नहीं होते हैं, ठीक, ये याद रखिएगा। तो न्यूट्रॉन की संख्या क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। क्या होगी, जीरो होगी। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो इसमें न्यूट्रॉन, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन क्या होंगे, जीरो होंगे। देखो बेटा, कभी-कभी न्यूट्रॉन निकालने को बोलता है तो क्या होता है, सिंपल सा लॉजिक है। हाइड्रोजन का एक एटॉमिक नंबर होता है, दो इसका एटॉमिक वेट होता है। बड़े वाले से छोटा घटा दें, देसी जुगाड़ याद रखें, न्यूट्रॉन की संख्या आ जाती है। अगर सॉरी, इसका एटॉमिक वेट भी एक होता, माफी चाहते हैं, एटॉमिक वेट एक होता है तो जो बड़ा होता, अब इसमें तो बराबर है, तो एक से एक घटाएँगे जीरो हो जाएगा, इसलिए न्यूट्रॉन जीरो है। न्यूट्रॉन जीरो होने के कारण ही क्या होता है, हाइड्रोजन अस्थायी तत्व होता है। क्या होता है, अस्थायी तत्व होता है। अगर आपसे पूछा जाए अस्थायी तत्व कौन सा है तो आंसर होगा हाइड्रोजन। यही कारण है कि हाइड्रोजन अस्थायी होता है, यही कारण है इसको बेटा आवारा तत्व कहा जाता है। अगर आपसे क्वेश्चन किया जाए कि आवारा तत्व किसको कहते हैं तो आंसर क्या होगा, तो आंसर होगा हाइड्रोजन। जैसे हमने बताया हाइड्रोजन सबसे हल्का तत्व है, ठीक। तो हाइड्रोजन की अगर बात करें तो एक और बात याद रखिएगा, हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक होते हैं। क्या होते हैं, तीन समस्थानिक होते हैं। समस्थानिक को इंग्लिश में आइसोटोप्स कहा जाता है। क्या, क्या कहते हैं, क्या बोलते हैं, आइसोटोप्स बोलते हैं। अब कितने समस्थानिक होते हैं, तो तीन होते हैं। कौन कौन से होते हैं इस पे जरा नजर डालते हैं।
पहले समस्थानिक की अगर हम बात करें तो पहला जो होता वो होता वन एच वन, दूसरा जो होता वो होता वन एच टू, तीसरा जो होता वो होता वन एच थ्री। ये तीन समस्थानिक होते हैं। पहले को अगर हम देखें तो पहले को कहा जाता है प्रोटियम। क्या बोलते हैं? प्रोटियम बोलते हैं। दूसरे को क्या बोलते हैं? दूसरे को ड्यूटेरियम बोला जाता है। क्या बोलते हैं? ड्यूटेरियम बोलते हैं। तीसरे की अगर बात करें तो तीसरे को ट्राइटियम कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ट्राइटियम बोला जाता है। क्या बोलते हैं? ट्राइटियम बोलते हैं। अब देखो यहाँ से भी एक फैक्ट पूछा जाता है, जो ड्यूटेरियम है इससे तैयार किया जाता है D two O. D two O का केमिकल नेम क्या होता है? तो डी टू ओ का केमिकल नेम होता है ड्यूटेरियम ऑक्साइड। क्या होता है? तो ड्यूटेरियम ऑक्साइड जो है वो क्या है? वो डी टू ओ का केमिकल नेम होता है। ड्यूटेरियम ऑक्साइड को किसने बनाया था? इसको साधारण भाषा में भारी जल कहा जाता है। क्या कहते हैं? भारी जल कहते हैं। किसने बनाया था? तो इसको बनाने वाले वैज्ञानिक का नाम था यूरे। इसके लिए इनको 1934 में नोबेल प्राइज से सम्मानित भी किया गया था। कब सम्मानित किया गया था? 1934 से सम्मानित भी किया गया था। 34 में नोबेल प्राइज मिला था। दूसरी चीज, ड्यूटेरियम ऑक्साइड जो है इसका यूज क्या होता है? तो ड्यूटेरियम ऑक्साइड के यूज की अगर हम बात करें तो इसका यूज क्या है? तो आप सब लोग जानते हो इसका यूज न्यूक्लियर रिएक्टर में, किसमें? न्यूक्लियर रिएक्टर में एज अ मॉडरेटर, यानी कि मॉडरेटर क्या होता है? तो मॉडरेटर कहा जाता है मंदक को। किसको कहा जाता है? तो मॉडरेटर का होता है मंदक, यानी कि एज अ मंदक, मंदक के रूप में इसका यूज किया जाता है। मंदक उसको कहते हैं जो क्या करता है, रिएक्टिविटी को यानी कि क्रियाशीलता को कम कर देता है, उसी को मंदक कहते हैं। यहाँ तक क्लियर समझ में आया? बोलिए फटाफट। थोड़ी स्पीड ज्यादा है, अब क्या कर सकते हैं, स्पीड है आज लेनी पड़ेगी स्पीड, तो क्या करें बताइए। यहाँ तक क्लियर है? बहुत अच्छे, ठीक। अब जैसे यहाँ पे पूछा है कि सबसे हल्का तत्व, तो ये भी पूछ सकता है कि सबसे भारी तत्व कौन सा है। तो यहाँ पे जरा याद रखिएगा, सबसे भारी तत्व कौन सा होता है। तो सबसे भारी तत्व की अगर हम बात करें तो याद रखिए सबसे भारी तत्व जो होता है वो कौन सा होता है। सबसे भारी तत्व का नाम है ऑस्मियम। क्या होता है? ऑस्मियम। ये सबसे भारी तत्व होता है। क्या होता है? सबसे भारी तत्व होता है। समझे? यहाँ तक क्लियर है? बोलो, क्लियर हो गया। अब देखिए अब यहाँ से अगर बात करें तो जैसे हाइड्रोजन के कंपाउंड भी बनते हैं, जैसे एक कंपाउंड याद रखिएगा H2SO4 इसका जो है H2SO4 जो है ये बैटरी में, बैटरी का तेजाब जो होता है बैटरी में इसका यूज किया जाता है। H2SO4 बारिश भी होती है, कब बारिश होती है? एसिड रेन में H2SO4 बरसता है, यानी कि जब अम्लीय वर्षा होती है, ठीक है। हालाँकि एसिड रेन जब होता है तो क्यों H2SO4 बरसता है? क्योंकि सल्फर डाइऑक्साइड जो गैस है इसी के कारण बनता है H2SO4, जिसके कारण H2SO4 बरसना शुरू हो जाता है। समझ में आई बात? बोलो, यहाँ तक क्लियर है? अब देखो यहाँ पे अगर देखें तो नेक्स्ट, नेक्स्ट पे अगर आते हैं तो अपना आता है लिथियम। ध्यान दीजिए थोड़ा स्पीड में चीजें चलने वाली हैं। तो लिथियम की अगर बात करें तो लिथियम बेटा क्या होता है? लिथियम की जब हम बात करते हैं तो लिथियम क्या होता है? लिथियम की अगर बात करें तो याद रखिएगा, अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे हल्की धातु कौन सी है तो आंसर होगा लिथियम, सबसे हल्की धातु। ठीक, तो सबसे हल्की धातु पूछी जाए तो आंसर लिथियम होगा। अगर आपसे पूछा जाए सबसे लचीली धातु कौन सी है तो आंसर क्या होगा? सबसे लचीली धातु कौन सी है तो भी आंसर आपका लिथियम होगा। ठीक, अगर आपसे पूछा जाए कौन किसको चाकू से काटा जा सकता है तो आंसर होगा लिथियम। इसको चाकू से काटा जा सकता है। क्या होता है? काटा जा सकता है, याद रखिएगा। दूसरी चीज, लिथियम जो होता है इसकी क्रियाशीलता ज्यादा होती है। क्रियाशीलता ज्यादा होने के कारण इसको मिट्टी के तेल में रखा जाता है। किसमें रखा जाता है बच्चा? मिट्टी के तेल में रखा जाता है। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि सर हमने तो ये सारे फैक्ट पढ़ा है सोडियम के लिए, यही आपके दिमाग में आ रहा होगा। तो यहाँ पे देखो सोडियम की अगर बात करें तो सोडियम और लिथियम में सेम सिमिलरिटीज होती हैं, केवल एक फैक्ट नहीं मैच करता है। ऑप्शन लिथियम होना चाहिए। क्यों लिथियम होना चाहिए इन सारी चीजों के लिए? क्योंकि periodic table, sir I am confuse. हाँ हम जानते हैं कि कंफ्यूज हो गए होंगे, उसी का समाधान लेने बताने आ रहे हैं। देखिए क्या होता है, अगर हम देखें तो यहाँ पे सोडियम के जस्ट ऊपर कौन है? लिथियम। तो सबसे ज्यादा क्रियाशीलता तो लिथियम की है और लिथियम की क्रियाशीलता सोडियम से तो ज्यादा ही है। तो जाहिर सी बात सबसे पहले प्रिजर्वेट करने की बात आए तो मिट्टी के तेल में हम लिथियम को ही रखना पसंद करें। लचीली भी होती क्योंकि जितनी भी क्षारीय मृदा धातुएं हो, क्षारीय धातु, क्षार धातुएं होती हैं, इनको बेटा एल्कली मेटल कहा जाता है। क्या कहते हैं? एल्कली मेटल्स बोलते हैं। एल्कली मेटल्स का मतलब होता है क्षार धातु।
क्या मतलब होता है? क्षार धातु इसका मतलब होता है। तो जितनी क्षार धातु होती हैं वो सब थोड़ा लचीली होती हैं, लेकिन जैसे जैसे नीचे जाएँगे तो उनकी क्रियाशीलता घटेगी तो हार्डनेस उनकी बढ़ने लगती। लेकिन यहाँ पे सोडियम और लिथियम बिल्कुल सेम ही होता है, ये दोनों रिएक्टिव होते हैं काफ़ी, क्योंकि टॉप पे आते हैं दोनों, इसलिए इनके साथ कंडीशन जो फॉलो होती है वो दोनों की सेम सेम फॉलो होती है। ठीक है, तो देखिए तो यहाँ पे सेम कंडीशन होगी, बस खाली एक कंडीशन फॉलो नहीं होगी, कौन सी? ये वाला सबसे हल्की धातु वाला। अब देखो बेटा जरा यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, अगर ये सबसे हल्की धातु पूछा गया है तो यहीं बगल में याद कर लो, सबसे भारी धातु कौन सी होती है, क्योंकि ये बी ग्रुप में आता है। तो सबसे भारी धातु की अगर हम बात करें तो सबसे भारी धातु कौन सी होगी? तो सबसे भारी धातु जो होती है वो बेटा प्लेटिनम होती है। कौन सी होती है? प्लेटिनम, सॉरी सबसे भारी धातु की अगर बात करें तो ऑस्मियम होती है। कौन सी होती है? ऑस्मियम होती है। क्या होती? ऑस्मियम होती। ठीक, दूसरी चीज याद रखिएगा, यहाँ पे अगर सबसे भारी है, ये सबसे हल्की है, यहाँ पे लिखा है ये सबसे लचीली है। लचीली का मतलब होता है सबसे मुलायम है, तो ये पूछ सकता है कि सबसे कठोर धातु कौन सी है। जब आपसे क्वेश्चन किया जाए कि सबसे कठोर धातु कौन सी होती है तो आंसर क्या होगा? तो सबसे कठोर धातु की जब हम बात करते हैं, धातु याद रखिएगा, तो आंसर प्लेटिनम होगा। अगर प्लेटिनम की बात करें तो प्लेटिनम सबसे कठोर तो है ही है। प्लेटिनम एक ऐसी धातु है जो सबसे महँगी धातु भी होती है। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए सबसे महँगी धातु कौन सी है तो भी आंसर होगा प्लेटिनम। क्या आंसर होगा? प्लेटिनम। प्लेटिनम जो होता है इसको बेटा व्हाइट गोल्ड कहा जाता है, यानी कि सफेद सोना भी कहते हैं, व्हाइट गोल्ड सफेद सोना कहा जाता है, तो ये याद रखिएगा। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो सबसे कठोर की अगर हार्ड मेटल की बात करें तो प्लेटिनम होता है। प्लेटिनम सबसे महँगा भी होता है, हीरा से भी महँगा प्लेटिनम होता है। मार्केट में इसे व्हाइट गोल्ड के नाम से जाना जाता है। अब देखो तो यहाँ पे ये चीज हो गई, सबसे कठोर धातु हो गई। अब देखो सोडियम के बारे में अगर हम देखें तो ये सेम चीजें हैं। जैसे अगर हम कहें तो ये कह सकते हैं कि ये सबसे मुलायम धातु है। क्या है? सबसे मुलायम धातु है, ये कह सकते हैं सबसे मुलायम धातु है। इसको भी कह सकते हैं कि ये मिट्टी के तेल में रखा जाता है। क्या? मिट्टी के तेल में रखा जाता है। ठीक, मिट्टी के तेल में रखा जाता है। क्यों? क्योंकि जलवाष्प से या जल से ये क्रिया करता है। ठीक, मिट्टी के जल में रखा जाता है। सोडियम की और अगर हम बात करें तो इसका यूज कहाँ होता है? सोडियम की अगर बात करें तो जो सोडियम वाष्प होता है, जिसको हम लोग सोडियम वेपर कहते हैं। क्या कहते हैं? सोडियम वेपर जो होता है। सोडियम वेपर की अगर हम बात करें तो इसका यूज़ लाइट में किया जाता है। कौन सी लाइट में? तो रोड लाइट जो होती हैं, जिसको हम लोग सोडियम लैंप भी कहते हैं। क्या कहते हैं? जिसको हम लोग सोडियम लैंप भी कहते हैं। इसी सोडियम लैंप में इसका क्या होता है? यूज़ होता है। अब ये सोडियम लैंप कौन सी होती हैं? सोडियम लैंप की अगर बात करें तो जो क्या कहते हैं, पहले हम लोगों के गली मोहल्ले में येलो कलर की लाइटें लगी हुआ करती थी, उन्हीं को सोडियम लैंप कहा जाता है। जो येलो कलर की लाइटें लगी हुआ करती थी उसी को हम लोग क्या कहते हैं? सोडियम लैंप कहते हैं। तो यहाँ तक क्लियर हो गया। बोलो बेटा फटाफट सभी लोग, सब लोग बोलिए फटाफट। हाँ, रोड साइड होती थी, हाँ बहुत अच्छे। बोलो बोलो। ठीक, अब देखो इसके बाद आ जाते हैं क्या, हम्म, सोडियम हो गया। सोडियम की अगर बात करें तो जैसे सोडियम के कंपाउंड में दो कंपाउंड इसके पूछे जाते हैं, याद रखिएगा। एक पूछा जाता है सोडियम कार्बोनेट। क्या पूछता है? Sodium carbonate. Sodium carbonate जो होता है इसको धावन सोडा कहा जाता है। क्या कहते हैं? धावन सोडा कहते हैं। एक ये क्वेश्चन इससे पूछा जाता है। दूसरा जो होता है, एक होता है सोडियम बाइकार्बोनेट। सोडियम बाइकार्बोनेट जो होता है वो खाने वाला सोडा होता है। कौन सा होता है? खाने वाला सोडा होता है। ठीक, याद रखिएगा, खाने वाला सोडा। तो यहाँ पे ये दो कंपाउंड इससे पूछे जाने की भी संभावनाएँ प्रबल होती हैं। अब देखो, अब इसके बाद आ जाते हैं किस पे, क्या हो गया? लिथियम हो गया, सोडियम हो गया, पोटेशियम पे आ जाओ। पोटेशियम से रिलेटेड कौन कौन से फैक्ट हैं? पोटेशियम से रिलेटेड फैक्ट के बारे में अगर हम जानें तो पोटेशियम से फिटकरी तैयार की जाती है। क्या तैयार किया जाता है? फिटकरी। सबसे पहले ये जान लो, पोटेशियम से बारूद बनता है। क्या बनता है? बारूद बनता है। अगर इससे बारूद बनता तो जायज़ सी बात है, इसे बम बम भी बनेंगे, इसी से पटाखा भी बनेंगे। क्या बनेंगे? पटाखा भी बनेंगे, ज्वलनशील होती। इसी से अगर बोलें तो इससे लाल दवा बनती है। क्या बनती है? लाल दवा इससे तैयार की जाती है। इसी से अगर हम बोलें तो इससे फिटकरी तैयार की जाती है। क्या तैयार किया जाता है? फिटकरी तैयार की जाती है। लाल दवा का फार्मूला पूछ लेता है तो इसका फार्मूला होता है K M N O four. Chemical name इसका होता है पोटेशियम परमैंगनेट। क्या होता है? पोटेशियम परमैंगनेट होता है। फिटकरी का फार्मूला भी पूछ लेता है तो इसका फार्मूला होता है K two S O four dot L two S O four L two S O four का whole thrice dot twenty four H two O. ये बेटा फिटकरी होता है। फिटकरी की अगर बात करें तो ये रक्त के थक्का को जमाने के लिए काम आती है। तो रक्त का थक्का जमाने में काम आती है। इसलिए क्या होता है, जब कोई व्यक्ति कट जाता है तो दाढ़ी वाढ़ी कटने के बाद क्या होता है, इसको लगाया जाता है। के फोर जो है इसका केमिकल नेम क्या होता है? तो इसका केमिकल नेम होता है पोटेशियम परमैंगनेट। क्या होता है? पोटेशियम परमैंगनेट इसका केमिकल नेम होता है, पोटेशियम परमैंगनेट, मैग्नेट। तो ये इसका क्या होता है? केमिकल नेम होता है। इसके यूज़ की अगर बात करें कि इसका यूज़ क्या है, तो यूज़ की जब हम बात करते हैं तो इसका यूज़ एंटीबैक्टीरियल किया जाता है। एंटीबैक्टीरियल का मतलब क्या होता है? यानी कि जीवाणुनाशी के रूप में इसका यूज़ होता है। हिंदी में अगर देखें तो हम इसको कहते हैं जीवाणुनाशी। क्या कहते हैं? जीवाणुनाशी कहते हैं। जीवाणुनाशी के रूप में यूज़ होता है तो कहाँ कहाँ इसका यूज़ किया जा सकता है? तो इसका यूज़ किया जा सकता है पानी के शुद्धिकरण में। किसमें? पानी के शुद्धिकरण में इसका यूज़ कर सकते हैं। जीवाणु और कहाँ लग जाते हैं? अगर किसी व्यक्ति को घाव हो गया है तो घाव के इन्फेक्शन को साफ करने के लिए, घाव को क्या कहते हैं, घाव की को साफ करने में इसका यूज़ किया जा सकता है। लाल दवा इसको क्यों बोलते हैं? तो इसकी अगर बात करें, अगर लाल दवा की हम बात करें, आज मिला मेरे क्वेश्चन का आंसर सर जी, सब मिलेगा। देखिए लाल दवा इसको क्यों बोला जाता है? इसलिए लाल दवा इसको बेटा बोला जाता है क्योंकि जैसे हम लोग होली में खेलते थे ना, रंग की पुड़िया लाल कलर की लाते थे, लाल वाला रंग लाते थे, तो जब उसको हम देखते थे तो वो देखने में हरा होता था, कंक्रीट जैसा, घोल दो तो लाल हो जाता था। उसी प्रकार से बिल्कुल बिल्कुल डिक्टो कॉपी होता है पोटेशियम परमैंगनेट, उसी को कॉपी करके क्या किया जाता है, मतलब उसी वो घोलते हो तो लाल हो जाता है, इसीलिए उसका नाम लाल रखा गया। दवा क्यों? क्योंकि एंटीबैक्टीरियल काम करती है। बोलो यहाँ तक समझ में आया? बोलो मेरे लाल सब लोग, साइंस से कितने क्वेश्चन रहेंगे? बालक 10 से 12 15 क्वेश्चन रह सकते, 15 मैक्सिमम, ठीक है। बोलो यहाँ तक समझ में आया? सर धावन सोडा क्या होता है? वॉशिंग सोडा होता है। क्या होता है? धावन सोडा। अरे भगवान, इसको क्या कहा जाता है? तो इसको वॉशिंग सोडा कहा जाता है। क्या बोलते हैं? वॉशिंग सोडा, ठीक, वॉशिंग सोडा, धावन सोडा, ठीक। धावन नहीं धोवन याद कर लो, धोवन जिससे धोते हैं, ठीक। हाँ देखिए अब यहाँ तक क्लियर हो गया, पोटेशियम क्लियर है, फटाफट बोलिए जल्दी, ठीक है, हो, हो गया क्लियर। अब देखो जैसे क्या कहते हैं बारूद, बम पटाखे, एक और पोटेशियम का यूज होता है। जो बम पटाखे होते हैं इसमें, सॉरी इसका एक, इसका पोटेशियम का नहीं, पोटेशियम परमैंगनेट का यूज होता है। इसका होता है पटाखों में रंगों को उत्पन्न करने के लिए इसका यूज होता है। पटाखों में रंगों को उत्पन्न करने के लिए, पटाखों में रंगों को उत्पन्न किया जाता है। यानी कि जो होते हैं ना शादी वादी में ऊपर छोड़े जाते हैं, छोड़ते हैं ना तो जाते हैं फट से फटते हैं, कई सारे कलर निकलते हैं, तो इसका यूज इसमें भी यूज होता है। समझ में आई बात? चलो भाई नेक्स्ट आ जाओ। पोटेशियम हो गया तो lithium, hydrogen, lithium, sodium, potassium, rubidium, Caesium, francium. अब इसके ऐसे कोई फैक्ट नहीं है। अब आ जाओ बेटा सेकंड ए के हम लोग देख लेते हैं। सेकंड ए की अगर हम बात करें तो सेकंड ए में कौन कौन आता है? तो सेकंड में आता है कौन कौन? हाँ, beryllium, magnesium, calcium, strontium, barium, radium. ये आपके आते हैं किसमें? ये आपके आते हैं सेकंड ए में। किसमें आते हैं? सेकंड ए में। शहनवाज किसको फुलझड़ी बोल रहे हो? हैं? किसको फुलझड़ी बोल रहे हो? जो चलाते हो फुलझड़ी वाला? फुलझड़ी में कहाँ इतने रंग होते हैं? फुलझड़ी में इतने रंग कहाँ होते हैं? ज्यादातर जो ऊपर छोड़े जाते हैं रॉकेट वगैरह उसमें निकलते हैं। देवता शिवांगी बाद में क्या कर दिए? अब क्या होगा? क्या अब क्या कर दिए, क्या होगा? अब कुछ नहीं होगा। अब देवी जी सब अच्छा होगा। देवता शिवांगी, तुमने देवता क्यों लिखा है? ठीक है, अब सब अच्छा होगा। रंगीन फुलझड़ी, एक फुलझड़ी क्या कहते हैं नायक पिक्चर में भी थी, याद है? नायक पिक्चर में भी फुलझड़ी। मैं अगर इस स्पीड में पढ़ाऊं तो एक सब्जेक्ट एक दिन में खत्म कर सकते हैं। कुछ नहीं होगा। देखो मेरे लाल, सबसे खास बात याद रखिएगा कि आप जितने लोग हो, ठीक, वो सभी लोग प्रेशर बिल्कुल ना लो, फ्रेश माइंड में जाना है, ठीक, अच्छे से एग्ज़ाम करना है, ठीक है, और क्या कहते हैं एग्ज़ाम कंडक्ट करके आना, सब अच्छा होगा। बी पॉजिटिव। आज तुम लोगों को एक केमिस्ट्री का ही क्वेश्चन कराएँ। ये फिजिकल प्रॉपर्टीज हैं, फिजिकल प्रॉपर्टीज को बेटा बता दें, काम खत्म, फिर आपका हमारा नमस्ते हो जाएगा, ठीक है, नमस्ते हो जाएगा। नमस्ते क्या कहते हैं हो जाएगा, लेकिन तुम लोग जो हम क्या कहते हैं 10 बजे क्लास चलाते हैं, अपनी साइंस की क्या कहते हैं प्रिपरेशन को और ग्रेसफुल बनाने के लिए 10 बजे वाली क्लास में आप सब लोग जुड़ते रहिएगा। प्रिपरेशन उतना ठीक नहीं हुआ है। रेणुका शाह, सर हम जितना पढ़े हैं वो लग रहा है सब बलटे जा रहे हैं। <laughs> देखो बेटा सुनो, मेरी बात सुनो, अब सभी लोग जरा ध्यान से सुनो। जैसे रेणुका कह रहे हैं प्रिपरेशन ठीक से नहीं हुआ है, चलो इसमें तो थोड़ा आपका डिफ़ॉल्ट है, क्योंकि अल्टीमेटली आपका डिफ़ॉल्ट इसमें है। क्या होता है कि जैसे इसको अन्यथा ना लीजिएगा बेटा, जैसे मैं हूँ, मैं यहाँ खड़ा हूँ, अगर मैं आपको समझाता हूँ कोई चीज़ समझ में नहीं आता तो इसका अल्टीमेटली रिस्पॉन्सिबल मैं ही होता हूँ कि भाई क्यों समझ नहीं आता है, मेरी जवाबदेही, क्योंकि ऑन द ग्राउंड मैं ही खड़ा हूँ, ठीक। तो यहाँ पे वैसे सिचुएशन होती, हम मान लो क्या होता है कि नहीं इतना पढ़ पाए, हो सकता कोई दिक्कत रही हो, हो सकता कोई काम रहा हो। लेकिन बेटा अपने दिमाग में अगर ये प्रेशर रखा कि हम पढ़ नहीं पाए हैं, हम जो पढ़े हैं वो भूलते जा रहे हैं, हम जो पढ़े हैं उसका क्या कहते हैं रबड़ी बनता जा रहा है, हम जो पढ़े हैं उसका सलाद कटा जा रहा है, तो ये सब समस्याएँ जो हैं ये आपके पेपर पे निगेटिव इम्पैक्ट डालेंगी। इसलिए क्या कहते हैं आप इसके चक्कर में अब इन चीज़ों को सोचिए नहीं। आप अब केवल इतना सोचिए कि आपने जीवन में ठीक डेढ़ सौ दो सौ क्वेश्चन पढ़े हैं, वहीं से क्वेश्चन आता है। जो बिल्कुल नहीं पढ़े वो भी यही सोच के जाएँ, क्या पता वहीं से क्वेश्चन आ जाए और आपकी किस्मत चमक जाए, वहीं से सब कुछ कल्याण हो जाए। ठीक है, कहते हैं ना किस्मत जब देती है तो छप्पड़ फाड़ के देती है और किस्मत जब लेती है तो थप्पड़ मार के किस्मत लेती है। समझ में आई बात? हाँ, पता नहीं लगा आज भी है। देखिए, हाँ, तो इसलिए ध्यान ना दें। देखिए सबसे पहले इसको हम लोग कहते हैं बेरेलियम, क्योंकि इसके नाम में कंफ्यूजन बहुत होगा। बेरेलियम होता है, ठीक। और यहाँ जो है ये लिखा है बेरियम, क्योंकि ये दोनों एक जैसे लगते हैं बेरियम, तो इसलिए कंफ्यूजन हो सकता है। बेरेलियम की अगर बात करें तो ध्यान दीजिए, बेरेलियम की खास बात क्या है। बेरेलियम अपने चारों तरफ ऑक्साइड की लेयर डेवलप कर लेता है। किसकी लेयर डेवलप कर लेता है? ऑक्साइड की। इसीलिए बेरियम जो होता है ये केमिकली इनर्ट हो जाता है, यानी कि रासायनिक रूप से निष्क्रिय होता है। किससे? रासायनिक रूप से निष्क्रिय होता है, याद रखिएगा, रासायनिक रूप से रूप से निष्क्रिय होता है। क्या होता है? निष्क्रिय होता है, ठीक, याद रखिएगा। ठीक, दूसरी चीज बेरिलियम की अगर बात करें तो ये मुक्त अवस्था में पाया जाता है। किसमें? मुक्त अवस्था में पाया जाता है। बस ये दो फैक्ट इससे, बहुत ज्यादा नहीं। मैग्नीशियम पे आ जाओ बेटा। मैग्नीशियम की अगर बात करें तो मैग्नीशियम से जो क्वेश्चन आएगा तुमको पता है, जैसे क्लोरोफिल का निर्माण कौन करता है? मैग्नीशियम करता है। जैसे अगर हम देखें तो मैग्नीशियम हड्डियों का निर्माण करता है, ठीक है। जैसे मैग्नीशियम टेंडन को का निर्माण करता है। ये सब तुमको क्या है पता है, ठीक। दूसरी चीज आ जाओ कैल्शियम पे। कैल्शियम की अगर बात करें तो ध्यान दीजिए, कैल्शियम से रिलेटेड क्वेश्चन यही हड्डी टेंडन यही सब पूछता है, लेकिन कैल्शियम के कंपाउंड भी होते हैं, जैसे कैल्शियम कार्बोनेट। कैल्शियम कार्बोनेट होता है, जैसे कैल्शियम सल्फेट होता है। कैल्शियम सल्फेट से कई कंपोनेंट बनते हैं। कैल्शियम कार्बोनेट की अगर बात करें तो इसको चूना पत्थर कहा जाता है। क्या कहते हैं? चूना पत्थर कहते हैं।
तो अगर पूछा जाए चूना पत्थर में क्या होता है? कैल्शियम कार्बोनेट होता है। अगर पूछा जाए संगमरमर में क्या होता है? तो कैल्शियम कार्बोनेट होता है, ठीक। क्योंकि संगमरमर जो है ये बेटा किससे बना है? ये चूना पत्थर से ही तो बना है, इसी से तो बना है। संगमरमर कोई नई चीज नहीं होती बेटा, चूना पत्थर होता है, चूना पत्थर अवसादी होता है, चट्टान पढ़े हो, ठीक, अवसादी चट्टान होती है। कुछ समय बाद वो क्या होता है? रूपांतरित चट्टान में बदल जाता। रूपांतरित का मतलब ये थोड़ी ना होता नई चीज, बस रूप का अंतरण हो जाता है। जैसे एक कहावत तुमको बताते हैं, ये देवियों के लिए बोला जाता है कि कल तक गोद में खेलती बच्ची थी, आज किसी की दुल्हन बनने जा रही है। यानी कि कहने का मतलब ये है कि लड़की वही है, लेकिन आज उसके रूप का अंतरण होने जा रहा है, उसका रूपांतरण होने जा रहा। तो जब रूप का अंतरण होता तो उसका बिहेवियर, उसकी प्रॉपर्टीज सब बदल जाती हैं। वैसे चूना पत्थर चूना पत्थर ही है, बस उसका रूपांतरण हो जाता है, वो संगमरमर में क्या होता है? बदल जाता है। समझ में आई बात? बोलो बालक। तो यहाँ पे अगर देखें तो ये क्या है, इसमें सब में चूना पत्थर में पाया जाता है। कैल्शियम कार्बोनेट की अगर बात करें तो ये मिट्टी में भी पाया जाता है बच्चा, किसमें? मिट्टी में भी पाया जाता है, ठीक। कैल्शियम कार्बोनेट की अगर बात करें तो मकड़ी के जाले में भी होता है, किसमें होता है? स्पाइडर वाला जो जाला होता है। अब कैल्शियम सल्फेट देखो, इससे एक क्वेश्चन पूछता है, calcium sulphate dot half H two O, इससे क्वेश्चन आता है, क्या है ये? तो इसको शॉर्ट फॉर्म में कहा जाता है पी ओ पी। तो पी ओ पी क्या होता है? तो पी ओ पी क्या है बेटा? तो इसकी अगर बात करें तो प्लास्टर ऑफ पेरिस है। क्या है? Plaster of Paris. अब इसका यूज क्या है प्लास्टर ऑफ पेरिस का? तो इससे मूर्ति बनाई जाती है, इससे बेटा खिलौना बनाया जाता है। क्या बनाया जाता है? खिलौना बनाया जाता है, ठीक। और अगर हम देखें तो इससे क्या कहते हैं, घर की डिजाइन बनाई जाती है, डिजाइन बनाई जाती है। दूसरा अगर इससे हम देखें क्या बनता है, तो घर वाले जब तुम क्या कहते हैं कभी नुकसान पहुंचाते हो तो घर वाले हड्डी पसली तोड़ देते हैं, तो हड्डियों को जोड़ने में भी काम आता है, ठीक, हड्डियों को जोड़ने में भी काम आता है। समझ में आई बात? बोलो मेरे लाल, क्लियर हो गया? सब लोग बोलो, यहाँ तक क्लियर? बोलो सब लोग। प्लास्टर ऑफ पेरिस। सर आवाज क्लियर नहीं है, आवाज में का हो गया है? आवाज सब चकाचक बा।
हाँ, प्लास्टर करने में नहीं, उससे मतलब क्या है, डिजाइन बनाने में होता है, ठीक है। स्ट्रॉन्शियम देखो बच्चा, स्ट्रॉन्शियम जो होता है इससे बेटा पटाखों में हरा रंग उत्पन्न किया जाता है। कौन सा? हरा। बेरियम जो होता है इससे लाल रंग उत्पन्न किया जाता है, सॉरी लाल नहीं बैगनी। इससे कौन सा रंग होता है? तो इससे थोड़ा बैगनी रंग उत्पन्न होता है, बैगनी हल्का लालपन मारता है, ठीक, बैगनी रंग, ठीक। दूसरा अगर देखें रेडियम पे आ जाते हैं। रेडियम समझो बेटा क्या है, रेडियम पे की अगर हम बात करें तो रेडियम क्या होता है, रेडियम की, रेडियम जो है ये एक प्रकार का रेडियो एक्टिव क्या है, एलिमेंट है। कौन सा है? रेडियो एक्टिव एलिमेंट है। रेडियो एक्टिव एलिमेंट किसको कहा जाता है? यानी कि रेडियो एक्टिव एलिमेंट, हिंदी में इसको रेडियो एक्टिव तत्व कहेंगे। रेडियो एक्टिव तत्व वो होते हैं जिनसे स्वतः अल्फा, बीटा, गामा किरणों का उत्सर्जन होता है। इसकी खोज मैडम क्यूरी ने की थी, यही क्वेश्चन पूछा जाता है। किसने खोज की थी? मैडम क्यूरी ने इसकी खोज की थी। अब इसके बाद आ जाओ बेटा किस पे? थर्ड ए पे। थर्ड ए की अगर हम बात करें तो कौन आता है? ध्यान दो सभी लोग, थर्ड ए में कौन आता है? तो इसमें आता है boron, aluminium, gallium, indium, thallium. इसमें कुछ खास ऐसा है ही नहीं। यहाँ पे एल्युमिनियम की अगर बात करें तो एल्युमिनियम जो होता है वो थर्ड गुड कंडक्टर होता है। Third good conductor of good conductor of good conductor, third good conductor of heat and electricity होता है, यानी कि उष्मा और विद्युत का क्या होता है, सुचालक होता है। थर्ड गुड कंडक्टर। तीसरा होता है, पहला तो हमने बताया था, पहला क्या होता है बेटा, तो पहला अगर हम देखें तो पहला सिल्वर होता है, पहले नंबर पे सिल्वर आता है, दूसरे नंबर पे कॉपर आता है। इनमें बस इतना ही है और कोई फैक्ट नहीं है। तो अब आ जाओ फोर्थ ए पे बेटा। फोर्थ ए की अगर हम बात करें तो फोर्थ ए में कौन-कौन से एलिमेंट आते हैं, तो इसमें कार्बन आता है, सिलिकॉन आता है, जर्मेनियम आता है, टिन आता है, लेड आता है। इससे फैक्ट कई सारे बनते हैं। देखो सबसे पहले कार्बन पे हम लोग चर्चा करते हैं, जरा ध्यान दीजिएगा। हाँ मैडम क्यूरी गुड हिट, हाँ गुड हिट का गुड कंडक्टर होता है। सर जी लेग तो जाता है वो प्लास्टर किया जाता है। नहीं बेटा प्लास्टर नहीं, उससे डिजाइन तैयार किया जाता। देखिए तो यहाँ पे कार्बन की बात करते हैं। कार्बन समझो बेटा, कार्बन जो होता है इसकी सबसे खास बात क्या है, यहाँ पे अब हम डिस्कशन कर रहे हैं कार्बन के बारे में। चलो ये इधर चला जाए सब।
ठीक। तो अब कार्बन के बारे में देखें तो कार्बन जो होता है याद रखिएगा, ये बेटा सबसे लंबी चेन बनाने की क्षमता रखता है। तो अगर आपसे पूछा जाए कौन सा ऐसा तत्व है जो सबसे लंबी चेन बना सकता है तो आंसर होगा कार्बन। कार्बन की अगर बात करें तो इसके दो समस्थानिक होते हैं। क्या होते हैं? दो समस्थानिक होते हैं। अभी तुम लोग को समस्थानिक की डेफिनेशन भी बता देंगे। दो समस्थानिक होते हैं, कौन कौन से? एक होता है सिक्स कार्बन ट्वेल्व, एक होता है सिक्स कार्बन फोर्टीन। यहाँ पे अगर देखें तो जो सिक्स कार्बन फोर्टीन है, यानी कि सिक्स कार्बन जो फोर्टीन है, सिक्स कार्बन फोर्टीन की अगर हम बात करें तो इसका यूज़ किसमें होता है? तो इसका यूज़ किया जाता है आ, इसका यूज़ किया जाता है रेडियो, क्या होता है? अरे किसमें? फॉसिल्स को, जिससे फॉसिल्स की एज निकाली जाती। अरे क्या बोलते हैं, कहीं फंस गया। हाँ सिट, हाँ याद आ गया, बहुत अच्छे, thank you. तो इसकी अगर बात करें तो इसका यूज किया जाता है रेडियो कार्बन डेटिंग में। किसमें यूज होता है? Radio carbon dating. Radio carbon dating क्या होती है? तो इससे किसी भी फॉसिल्स की एज का पता लगाया जाता है। यानी कि फॉसिल्स का मतलब होता है जीवाश्म, जो आज से हजारों करोड़ों साल पहले जमीन के नीचे उथल पुथल होकर दब गए, वही क्या कहते हैं, उसी का पता लगाते हैं रेडियो कार्बन डेटिंग से। क्राइम पेट्रोल तुम लोग देखते ही होगे। क्राइम पेट्रोल में क्या होता है, कहते हैं इनका तीन महीने पहले मर्डर हुआ था, तो रेडियो कार्बन डेटिंग की जाती है, उसमें सिक्स कार्बन फोर्टीन का यूज होता है। सर बस दो क्वेश्चन लिख क्वेश्चन ही लिखवा दीजिए जो एग्जाम में आएगा। बेटा अगर मैं इतना बड़ा क्या कहते हैं अंतर्यामी होता तो मैं तिलक उलक लगा के बाबा बन गया होता, मैं सबका पर्चा बना रहा होता, सबका पेपर क्या कहते हैं लीक करा रहा होता, गुप्त बाबा होता मैं, समझ रहे हो? तो इधर पोरवाल सर का टैग नहीं लगा होता, लगा होता बाबा पोरवाल दास। और हम क्या कहते हैं अलग निरंजन, हम क्या कहते हैं ऐसे मंत्र वंत्र क्या कहते हैं सुनाते हुए क्या कहते हैं रास्ते में निकलते। तो एग्जैक्टली अगर हम देखें तो इतना क्या कहते हैं इतना हमें ज्ञान नहीं है कि हम एग्जैक्ट बता दें कि कौन से दो क्वेश्चन आएँगे, हम अंतर्यामी नहीं। <laughs> हाँ, तो यहाँ पे हाँ जितना बता रहे हैं इतने से एक जरूर आएगा, गारंटी है, एक आएगा गारंटी है, ठीक। तो यहाँ पे अगर देखें तो इसका आंसर क्या होगा? <laughs> तो इसका ये फॉसिल्स के लिए यूज किया जाता है, तो इसके दो समस्थानिक होते हैं। अब बेटा जरा ये जान लो समस्थानिक क्या होते हैं, ये बताना जरूरी है। समस्थानिक कभी-कभी ये पूछा जाता है, ज्यादातर पूछा जाता है। समस्थानिक क्या होते हैं? समस्थानिक को आइसोटोप्स कहा जाता है। क्या कहते हैं? आइसोटोप्स कहते हैं, याद रखिए। तो ये क्या होते हैं याद रखिए, जिनका परमाणु क्रमांक समान, यानी कि जिनका एटॉमिक नंबर क्या हो, सेम हो। तो जिनका परमाणु क्रमांक जो होता है, जिनका परमाणु क्रमांक समान हो, क्या हो, एटॉमिक नंबर सेम हो, परमाणु क्रमांक समान हो, समान हो। लेकिन या ये भी याद रखिएगा, लेकिन जो परमाणु भार होता है, यानी कि एटॉमिक वेट जो होता है, जो परमाणु भार हो वो क्या हो, भिन्न भिन्न हो। भिन्न भिन्न का मतलब डिफरेंट हो, भिन्न भिन्न हो, उसे क्या कहते हैं, तो उसी को समस्थानिक कहा जाता है। जैसे इसका भी एटॉमिक नंबर सिक्स, इसका भी atomic number six, atomic weight इसका बारह है, इसका चौदह है, तो ये दोनों आइसोटोप्स हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं, आइसोटोप्स हो जाते हैं। हाँ ठीक, क्लियर। अब देखो, हाँ कार्बन की अगर बात करें तो ये हो गया, ठीक है। हाँ कार्बन के एलोट्रॉप्स पूछे जाते हैं, एलोट्रॉप ऑफ कार्बन। देखो भाई अगली हेडिंग जो आएगी वो होगी allotrope of carbon. Allotrope of carbon की अगर बात करें तो क्या होते हैं, ठीक। एलोट्रॉप ऑफ कार्बन की बात करें यानी कि हिंदी में कार्बन के अपरूपक कहते हैं। क्या कहते हैं, अपरूपक। अपरूपक का मतलब होता है इनके रूप के जैसे होते हैं, लेकिन उनकी उनकी केमिकल प्रॉपर्टी चेंज होती है। रूप इनके जैसा होता है, स्ट्रक्चर इनके जैसा होता है। कौन कौन से होते हैं कार्बन के एलोट्रॉप, जान लीजिए। एक कार्बन का एलोट्रॉप होता है बहुत फेमस, जिसका नाम है ग्रेफाइट। क्या नाम है, ग्रेफाइट, ठीक। दूसरा क्या कहते हैं, एक होता है ग्रेफीन। क्या होता है बेटा, ग्रेफीन होता है। तीसरा एक होता है फुलेरीन। क्या होता है, फुलेरीन्स होता है, ठीक, फुलेरीन होता है। चौथा जो होता है वो कौन सा होता है भाई, ग्रेफाइट, ग्रेफीन, फुलेरीन, ठीक है, बस यही तीन होते हैं। अब इनके यूज क्या है जरा ध्यान दो। ग्रेफाइट जो होता है इसका यूज न्यूक्लियर रिएक्टर में मंदक के रूप में किया जाता है। न्यूक्लियर रिएक्टर में मंदक के रूप में किया जाता है, याद रखिएगा, न्यूक्लियर रिएक्टर में। किसके लिए, एज आ मॉडरेटर, याद रखना इसका भी यूज होता है, एज आ मॉडरेटर यूज होता है। ये बच्चा आधातु है यानी कि नॉन मेटल्स होती है, याद रखिए। नॉन मेटल्स होते हुए भी गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होती है। क्या होता है, गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है, यानी कि गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। विद्युत का अगर हम देखें तो गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी यानी कि ये विद्युत का क्या होता है, सुचालक होता है। तो गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है, जबकि इसमें नॉन मेटेलिक प्रॉपर्टी होती है, ठीक। ग्रेफीन की अगर बात करें तो याद रखिएगा ये बेटा नैनो एलोट्रॉप होता है। अगर आपसे पूछा जाए कौन कौन सा ऐसा कार्बन का कार्बन का नैनो एलोट्रॉप, कार्बन का नैनो अपरूपक कौन सा होता है, तो नैनो अपरू अपरूपक की हम बात करें तो कौन सा होता, ग्रेफीन होता है। ये केवल ऐसे याद रखिए, ये कार्बन का एलोट्रॉप है फुलेरीन्स, क्योंकि फुलेरीन जो होता है ये सबसे ज्यादा गलत करते हैं लोग, क्योंकि जब पूछता है फ्लोरी फुलेरीन किसका एलोट्रॉप है, किसका अपरूपक है, तो ऑप्शन में दे देता, पहला ऑप्शन देता फ्लोरीन, और जैसे फुलेरीन फ्लोरीन देखता है वैसे क्या कहते हैं तुरंत वो आंसर गलत कर देता है। तो ये फुलेरिन कार्बन का होता है। हाँ ये तो कॉमन बात है भाई, ये तो सबको पता होगा कि इसका यूज़ पेंसिल की, पेंसिल बनाने में किया जाता है। तो ये तो कॉमन बात है भाई। ठीक है, बोलो, यहाँ तक क्लियर हो गया? सबको क्लियर है? फटाफट बोलिए, जल्दी जल्दी बोलो मेरे लाल। आज हम क्या कहते हैं, शताब्दी पे नहीं बुलेट ट्रेन पे बैठ गए हैं। बताओ, हमारे अंदर बुलेट ट्रेन वाला क्या कहते हैं इंजन लगा दिया गया। तो आप लोग खाली ये बताते रहो हाँ जी हाँ जी हाँ जी। ठीक, ग्रेफीन का यूज़ कुछ नहीं होता है, होते हैं कई सारे, लेकिन ऐसे यूज़ नहीं जो इंडस्ट्रियल यूज़ हो, जो हम आपको बता सकें, केमिकल यूज़ होते हैं। आप लोग प्लेन पे बैठे हुए हैं, ठीक है, ठीक। अब देखो कार्बन हो गया, कार्बन के बाद कौन आता है? कार्बन के बाद आता है सिलिकॉन। सिलिकॉन के बारे में आप सबको पता है। सिलिकॉन की अगर बात करें तो सिलिकॉन जो होता है इसका यूज़ क्या होता है? सिलिकॉन के वही यूज़ जो बताए थे, ये क्या है? ये सेमी कंडक्टर है बेटा। क्या है बेटा? तो ये सेमी कंडक्टर होता है। क्या होता है? सेमी कंडक्टर होता है। तो सिलिकॉन के यूज़ क्या होंगे? सिलिकॉन के यूज़ डायोड बनाने में होगा। सिलिकॉन के यूज़ क्या होंगे? सिलिकॉन के यूज़ ट्रायोड बनाने में होगा। सिलिकॉन के यूज़ क्या होंगे? सिलिकॉन का यूज़ ट्रांजिस्टर बनाने में होगा। सिलिकॉन के यूज़ क्या होंगे? तो सिलिकॉन का यूज़ आईसी इंटीग्रेटेड सर्किट बनाने में होगा। सिलिकॉन का यूज़ क्या होगा? रैम बनाने में होगा। सिलिकॉन का यूज़ क्या होगा? रोम बनाने में होगा। सिलिकॉन की अगर बात करें तो इसी से मदरबोर्ड बना के तैयार किया जाता है। तो मदरबोर्ड बनाने में इसका यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर देखें तो ये सब सिलिकॉन के यूज़ हैं। सिलिकॉन और जर्मेनियम, ये दोनों जो होते हैं, सिलिकॉन और जर्मेनियम, इन दोनों के सिमिलर यूज़ होते हैं। तो यही किसके, जर्मेनियम के भी यूज़ हैं, यही सिलिकॉन के भी यूज़ हैं। समझ गए? आज भी हो सकता है, चांस कम है, बहुत कुछ हो सकता है। रैम रोम एस, हाँ एसडी कार्ड भी लिख लो, कहीं छूट गया है। चलो भाई यहाँ लिख देते हैं SD card, good performance, intelligent people, तुम लोग सब लोग काबिल हो गए हो। अगर बेटा कहीं फुर्सत से, जब से बैच तुम्हारा स्टार्ट हुआ था तब से अगर मैं पढ़ा रहा होता तो साइंस के तुम सबसे बड़े विद्वान बन गए होते। सही बता रहे हैं। तो तुम लोग क्या कहते हैं, साइंस तो कहते हैं अरे नो टेंशन। ठीक, क्लियर। यहाँ पे देखो, अब देखो अभी कौन सा बच्चा, हाँ, carbon silicon germanium tin lead. Lead से क्वेश्चन पूछा जाता है। अब लेड से जरा क्वेश्चन देख लो बेटा कौन कौन से बनते हैं। अब आ जाते हैं लेड पे। लेड की अगर बात करें तो लेड की अधिकता से क्या होता है ये जान लो पहले। लेड की अधिकता से अगर हम बात करें तो कैंसर होता है। क्या होता है? कैंसर होता है। तो लेड की अधिकता के लिए कैंसर होता है। मैगी पर लेड के लिए पूरे भारतवर्ष में दो मिनट के लिए बैन लगा था। कितने मिनट के लिए? दो मिनट के लिए बैन लगा दिया गया था मैगी पर। बैन लग गया था पूरे मैगी पे, भारतवर्ष में। दो मिनट के लिए लगा था। लेड अगर देखें तो इसका सबसे ज़्यादा यूज़ कॉस्मेटिक में होता है। किसमें यूज़ होता है? कॉस्मेटिक में होता है। लिपस्टिक जितनी चमचमाती हुई लिपस्टिक आती हैं, जितनी नेल पॉलिश आती हैं, जितनी चीज़ें खूब चमकती हैं, वो सब अगर हम देखें तो वो सब लेड में, लेड लेड उसमें पड़ता है। जैसे एक डायरेक्ट यूज़ अगर हम देखें तो लेड जो होता है P B three O four बनाया जाता है। P B three O four क्या होता है? P B three O four की अगर बात करें तो इसका केमिकल नेम होता है ट्राई प्लाम्बिक ट्राईप्लाम्बिक टेट्रा ऑक्साइड। ये क्या होता है? ट्राईप्लाम्बिक टेट्राऑक्साइड होता है। ट्राईप्लाम्बिक टेट्राऑक्साइड का मतलब क्या होता है? ट्राईप्लाम्बिक टेट्राऑक्साइड जो है इसी को हम लोग सिंदूर कहते हैं। ये बेटा लाल रंग वाला सिंदूर होता है, इसीलिए इसको रेड लेड कहा जाता है। क्या कहते हैं? रेड लेड कहते हैं। इस सिंदूर की अगर हम बात करें तो ये सिंदूर को बेटा कभी डेली लाइफ में यूज़ नहीं करना चाहिए। इस सिंदूर को कभी डेली लाइफ में यूज़ नहीं करना चाहिए। समझ में आई बात? सुपर कंडक्टर मरकरी होता है, यहाँ पे बात नहीं करेंगे। इस सिंदूर को डेली लाइफ में यूज़ नहीं करना चाहिए, लेकिन सब लोग आज के डेट में यही यूज़ करते हैं। फ़ैशन में का ना हो जाए, भगवान बचाए फ़ैशन से, समझे? हम तो क्या कहते हैं, जब ज़्यादा फ़ैशन देख लेते हैं तो उस दिन मंदिर चले जाते हैं, भगवान से दुआ मांगते हैं कि हमारी आँखों को थोड़ा क्या कहते हैं, इतना मौका देना कि क्या कहते हैं, थोड़ा हम इधर मोह माया में भड़के नहीं। कहने का मतलब क्या, फ़ैशन की दुनिया में गारंटी की कोई उम्मीद ना करें। यहाँ पे क्या कहते हैं, कुछ भी हो सकता है। लोग यूज़ इसे ही करते हैं, हालाँकि डेली लाइफ में फिर यूज़ करना किसका चाहिए, सवाल ये भी है। क्या सिंदूर लगाएँ ही ना? बिल्कुल लगाएँ, क्योंकि कल्चरल चीज़ है। ठीक, मर्क्यूरस सल्फाइड जो होता है, यानी कि ये जो एच जी एस वाला सिंदूर होता है, जिसको जो देखने में ऑरेंज कलर का होता है, यही सिंदूर क्या होता है, इस सिंदूर का यूज़ किया जा सकता है। इससे कैंसर होने के खतरे होते हैं। अब कोई कहेगा सिंदूर का सही, यहाँ सिंदूर लगेगा तो मुँह में कहाँ चला जाएगा। जो एक चीज और जान लीजिए, जो क्या कहते हैं रेड लेड होता है, लेड, ये सेंसेशन को बढ़ा देता है, ये भी जान लीजिए। सेंसेशन का मतलब संवेदना को बढ़ाता, उत्तेजना को बढ़ाता है। यही कारण है देवियाँ श्रृंगार वगैरह खूब करती हैं औरतें, इसी कारण उनको गुस्सा भी ज्यादा आता है, सेंसेशन उनमें तेज होता है। अगला क्वेश्चन है बेटा, देखो अगला, अगला इससे रिलेटेड तो हो गया कार्बन के बारे में। कार्बन के बाद कौन आता है? कार्बन सिक्स सेवन, नाइट्रोजन। तो नाइट्रोजन की अगर बात करें तो nitrogen, phosphorus, arsenic, antimony, bismuth. यहाँ पे अगर देखें तो ये आते हैं आपके। नाइट्रोजन के बारे में जरा समझ लेते हैं। नाइट्रोजन क्या होता है, नाइट्रोजन कैसे काम करता है। तो नाइट्रोजन की अगर बात करें तो हमको पता है हमारे पूरे वायुमंडल में 78% है। कितने हैं? 78%। कभी सोचा है कि अगर नाइट्रोजन ना होती, ठीक, नाइट्रोजन ना होती तो क्या होता?
नाइट्रोजन ना होती तो क्या होता? नाइट्रोजन ना होती तो क्या होता? सोचा कभी? नहीं सोचा। अब बताते हैं। नाइट्रोजन अज्वलनशील गैस होती है। क्या होती है? अज्वलनशील गैस नाइट्रोजन होती है, यानी कि ये जलने को, आग को फैलने से क्या करती है? रोकती है। आग फैलने ना पाए इसलिए आग को फैलने से रोकती है। अज्वलनशील का मतलब क्या है? आग फैलने से रोकती है, इसका मतलब ये है आग फैलने से रोकती है। अगर सोचो नाइट्रोजन ना होती, आग लगाते किसकी उपस्थिति में है? आग जलती है ऑक्सीजन की उपस्थिति में। ऑक्सीजन हमारे वायुमंडल में है 21 परसेंट। आग जला तो दिए, नाइट्रोजन है ही नहीं, आग फैलती जा रही है, फैलती जा रही है। नाइट्रोजन ना होती तो क्या होता? तो नाइट्रोजन ना होती तो पूरी धरती जलकर भस्म हो जाती। तो क्या होता? पूरी धरती जलकर भस्म हो जाती, ये याद रखो, ठीक। जलकर क्या हो जाती? भस्म हो जाती, याद रखो बालक, भस्म हो जाती। ये कंफर्म था, हंड्रेड परसेंट कंफर्म था, यही होता, ठीक है। अब देखो, अब अज्वलनशील है, इसको क्या कहते हैं बेटा? ये आग को फैलने नहीं देती है, इसीलिए बड़े-बड़े प्लांट में यानी कि बड़ी-बड़ी फैक्ट्रियों में नाइट्रोजन का रिसाव कराया जाता है। फैक्ट्रियों में रिसाव कराया जाता है। क्यों रिसाव कराया जाता है? ताकि आग लग जाए तो आग फैलने ना पाए, इसीलिए नाइट्रोजन का रिसाव करते हैं। दूसरी चीज, इसकी अगर हम बात करें तो जो एरोप्लेन होते हैं यानी कि जो वायुयान होते हैं, उनके टायरों में, वायुयान कह लें या गाड़ी कह लें, गाड़ी या वायुयान के टायरों में भरी जाती है। किसमें भरी जाती है? तो गाड़ी या वायुयान के टायरों में भरी जाती है। ये भी याद रखना आप लोगों को। आप सोच रहे होंगे फिर कंफ्यूज, आप सोच रहे होंगे गुरुजी हमने हीलियम पढ़ा है, हीलियम जो होती है वो सबसे अलग होती है। क्या होती है? सबसे अलग होती हीलियम, हाइड्रोजन नहीं होता है, हीलियम और क्या कहते हैं नाइट्रोजन होता है। हर चीज के बेटा दो ऑप्शन होते हैं। क्या होते हैं? दो ऑप्शन होते हैं। जैसे अगर हम देखें तो हीलियम जो है, हीलियम क्या वो हल्की है, उससे कोई सुरक्षा नहीं। नाइट्रोजन अज्वलनशील होती, जब एरोप्लेन लैंड करता थोड़ी भारी ही तो होती है, जब 200 आदमी को उठा सकता है एरोप्लेन तो वो दो किलो क्या कहते हैं नाइट्रोजन नहीं उठा पाएगा। ये तो खाली फर्जी की बात है। तो कहने का मतलब क्या होता है, अगर लैंड करता है तो आप जानते हो फ्रैक्शन बहुत हाई होता है, टायरों में आग ना लग जाए, गाड़ियां क्या कहते हैं पंचर ज्यादा ना हो, इसीलिए क्या होता है हीलियम की जगह लोग नाइट्रोजन को क्या कहते हैं प्रेफरेंस देते हैं। क्या देते हैं सर? बहुत मुझे हाइड्रोजन पता था। हाँ नहीं, हाइड्रोजन होता ही नहीं, हीलियम और क्या कहते हैं नाइट्रोजन होता। तो इसीलिए क्या किया जाता है, ज्यादातर लोग प्रेफरेंस नाइट्रोजन को देते हैं। जैसे यहाँ पे अभी हम बताए थे कार्बन के बारे में आप लोगों को बताए थे, जैसे कार्बन से ही एक कंपाउंड बनता है कार्बन डाइऑक्साइड, ये आग को बुझाने में काम आता है, ये हमको पता है। आग बुझाते हैं ना, आग बुझाते हैं कार्बन डाइऑक्साइड से, आग बुझाते हैं। लेकिन केवल इसका यूज़ नहीं होता आग बुझाने में, इसके अलावा कार्बन टेट्राक्लोराइड जो होता है इससे भी आग बुझाया जाता है। लेकिन इसका यूज़ हम, इसको आपने क्यों नहीं सुना है? इसलिए नहीं सुना क्योंकि इसका हम डेली लाइफ में यूज़ नहीं करते हैं, इसलिए आप इसके बारे में नहीं सुने, इसके बारे में आप सुने हैं। क्यों यूज़ नहीं करते हैं? क्योंकि इसमें क्लोराइड के मॉलिक्यूल्स हैं। क्लोराइड के मॉलिक्यूल्स ओजोन को नष्ट करते हैं। किसको नष्ट करते हैं? ओजोन को नष्ट करते हैं। अगर क्लोराइड के मॉलिक्यूल्स को यूज़ किया गया और ओजोन अगर नष्ट हुआ, एक सेकंड वाला, तो ओजोन अगर नष्ट हुआ तो ओजोन अगर नष्ट हुआ तो उसको भरने में, उसको मेंटेन करने में ज़्यादा रिस्की कर नहीं पाएगा। अब कार्बन डाइऑक्साइड यूज़ करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा ग्लोबल वार्मिंग होगी, पेड़ पौधे लगा के कंट्रोल कर लेंगे, तो उसको कंट्रोल करना आसान है, ओजोन को आसान नहीं। इसलिए डेली लाइफ में हम इसका यूज़ करते हैं, इसका नहीं करते। हर चीज़ के पीछे क्या होता है, एक लॉजिक होता है। अगला देखो, तो यहाँ पे बात समझ में आ गई क्या नाइट्रोजन का खेल है। बोलो भैया, नाइट्रोजन सबको समझ में आया? सब लोग बताओ मेरे लाल। यहाँ हम चिल्ला चिल्ला के हमारे फेफड़े फूल गए हैं तीन इंच, और तुम लोग कह रहे हो कुछ बोल नहीं रहे हो। एक कहावत है कि चिड़िया की जान गई लेकिन खाने वाले को टेस्ट ना आया। तो अब बताओ क्या करें, चिड़िया तो गई ना। वैसे क्या कहते हैं मेरे साथ है, चिल्ला चिल्ला फेफड़ा तीन इंच फूल गए हैं लेकिन तुमको का मजा नहीं आ रहा है। तो बताओ भैया, हम लोग का दिमाग फुल हो गया है। <laughs> गुड परफॉर्मेंस। फुल नहीं होता है, ये कहते हैं दिमाग सैचुरेटेड हो गया है। जब कोई चीज अंदर जाना बंद हो जाती है, अब साइंस क्लास में सब साइंस के टर्म यूज करो, कहते हैं ना जब कोई चीज हम एब्जॉर्ब करना बंद कर देते हैं तो हम कहते हैं सैचुरेटेड हो गया, संतृप्त हो गया है। ठीक, देखिए गुड परफॉर्मेंस, कोई बात नहीं। तो ये चीज क्लियर। अब आ जाओ भाई फास्फोरस पे। फास्फोरस देखो, फास्फोरस की अगर बात करें तो फास्फोरस के एलोट्रॉप होते हैं। एलोट्रॉप से ही क्वेश्चन पूछा जाता है, याद रखिएगा। कौन कौन से? एक होता है काला फास्फोरस, एक होता है सफेद फास्फोरस, ये सब में फास्फोरस लगेगा। एक होता है सफेद फास्फोरस, एक होता है पीला फास्फोरस, ठीक, पीला फास्फोरस, एक होता है लाल फास्फोरस। लाल फास्फोरस, ये सब में फास्फोरस लगा लो। इनमें दो तीन के यूज़ होते हैं। जैसे क्या कहते हैं, जो लाल फास्फोरस है इससे माचिस बनती है। क्या बनती है? माचिस में इसका यूज़ होता है। जो पीला फास्फोरस है एलईडी में इसका यूज़ होता है। जो सफेद फास्फोरस है चूहा मार दवा बनाई जाती है, चूहा मार दवा बनती। जिंक ऑक्साइड से भी चूहा, जिंक से भी चूहा मार दवा बनती, लेकिन इससे भी बनती। ठीक, काले फास्फोरस का ऐसा कोई यूज़ नहीं है। नेक्स्ट, अब देखो फास्फोरस के बाद आता आर्सेनिक। ध्यान दो, आर्सेनिक पे आ जाते हैं। हाँ, तीन ही तीन ही पूछा जाता है, तीन ही है इंडस्ट्रियल यूज़। जो इंडस्ट्रियल यूज़ है वही पूछे ही जाते हैं। ममता कुमारी देवी जी क्या हो गया है बताओ। तो अब देखो फास्फोरस के बाद आते हैं आर्सेनिक पे। आर्सेनिक क्वेश्चन पूछता है आर्सेनिक की अधिकता से कौन-कौन से रोग होते हैं। तो आर्सेनिक है क्या, सबसे पहले ये जान लेते हैं। आर्सेनिक की अगर बात करें बेटा तो ये वाटर पॉल्यूटेंट है, यानी कि ये एक प्रकार का जल प्रदूषक है। जल प्रदूषक की जब हम बात करते हैं तो जल प्रदूषक केवल आर्सेनिक नहीं होते हैं, जल प्रदूषक कई सारे होते हैं। जल प्रदूषक आर्सेनिक भी होता है, जल प्रदूषक फ्लोराइड भी होता है। जल प्रदूषक की अगर हम बात करें तो जल प्रदूषक मरकरी भी होता है, जल प्रदूषक लेड भी होता है, जल प्रदूषक एस्बेस्टस भी होता है, ठीक, ये ये भी होता है। तो यहाँ पे अगर हम देखें और जल प्रदूषक क्या होता है, हाँ, जल प्रदूषक नाइट्रेट भी होता है, ठीक, ये मेन मेन इससे एक क्वेश्चन गारंटी से तुम्हारे में आएगा, यहाँ से पढ़ के जरूर जाना, ध्यान दीजिए। अब जैसे आर्सेनिक है, पूछता है आर्सेनिक की अधिकता से कौन सा रोग होता है, ठीक, यहाँ पे लिख लेना आर्सेनिक, क्योंकि आर्ट साइड वाले बच्चे कंफ्यूज हो जाएँगे। आर्सेनिक अगर पूछे इसकी अधिकता से कौन सा रोग होता है, तो अधिकता से होने वाला रोग क्या पूछ रहा है, रोग कौन सा होता है। तो रोग की जब हम बात करते हैं तो इससे रोग होता है ब्लैक फुट। खाली ये रोग याद करके जाना, आंसर फंस जाएगा गारंटी से। एक क्वेश्चन आएगा, फ्लोराइड ये लिखा है, फ्लोराइड की अगर बात करें तो फ्लोराइड से कौन सा रोग होता है, तो फ्लोराइड की अधिकता से होने वाला जो रोग है उसका नाम है फ्लोरोसिस। क्या नाम है? फ्लोरोसिस, मसूड़ों की समस्या होती है, ठीक, फ्लोरोसिस होता है, ठीक, फ्लोरोसिस या ये भी याद रखिएगा। नाइट्रेट ये क्या है, ये है बेटा नाइट्रेट। नाइट्रेट की अगर हम बात करें तो नाइट्रेट की अधिकता से कौन सा रोग होता है, तो नाइट्रेट की अधिकता से रोग होता है ब्लू बेबी सिंड्रोम। तो ब्लू बेबी सिंड्रोम की जब हम बात करते हैं तो ये नाइट्रेट की अधिकता से होता है। इसके अलावा अगर हम देखें मरकरी, तो ये क्या है, मरकरी को हिंदी में पारा कहा जाता है। इसकी अधिकता से कौन सा रोग होता है, तो इसकी अधिकता से रोग होता है मिनी माटा। माटा होता है, माता नहीं होता, याद रखिएगा। ये सबसे पहले जापान में फैला था। कब फैला था? 1953 में फैला था। लेड जो होता है, लेड यानी कि इसको सीसा कहा जाता है। सीसा की अधिकता से अगर हम देखें तो सीसा की अधिकता से होने वाला रोग कौन सा है? कैंसर होता है। कौन सा होता है? कैंसर होता है। एस्बेस्टस ये है, एस्बेस्टस की अगर हम बात करें तो एस्बेस्टस की अधिकता से कौन सा रोग होता है? तो एस्बेस्टस की अधिकता से होने वाले रोग की जब हम बात करते हैं तो ये भी कैंसर ही करता है। क्या करता है? कैंसर करता है। ये एस्बेस्टस इस वक्त हाईलाइट चल रहा है क्योंकि लेक ऑफ सुपीरियर, जो सुपीरियर झील है बेटा, यानी कि सुपीरियर झील जो है, इस झील की अगर बात करें तो ये इस झील में एस्बेस्टस की मात्रा बढ़ गई है। जबकि लेक ऑफ सुपीरियर की हम बात करें तो लेक ऑफ सुपीरियर जो है, ये दुनिया की सबसे मीठे पानी की झीलों में शुमार करती है। ये फाइव सिस्टर में से एक है, पाँच बहनों का समूह जो है, जिसे महान झील प्रदेश कहा जाता है, जिसमें हुरान, इरी, ओंटारियो, ठीक, सुपीरियर, ठीक, ये जो झीलें आती हैं पाँच झीलें, इन पाँच झीलों के समूह में लेक ऑफ सुपीरियर ये भी है। लेक ऑफ सुपीरियर दुनिया के सबसे मीठे पानी में शुमार करती है और उसमें आज के इस दौरान क्या हो गया, एस्बेस्टस की मात्रा बढ़ गई है, इसीलिए वहां बोर्ड लगा दिया गया है कि अब यहाँ का पानी पीने योग्य नहीं रहा। ठीक, तो यूएसए में बिल्कुल। तो यहाँ से गारंटी मैं लेता हूँ एक क्वेश्चन जरूर आएगा, एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट। ठीक, भगवान चाहेंगे तो दो क्वेश्चन अब हम कवर कर चुके हैं, दो क्वेश्चन कवर कर चुके हैं, ये मान लो एक यहाँ से फंसेगा, इसी पेज से फंसेगा। ठीक, वेरी इंपॉर्टेंट है, पढ़ के जाइएगा बेटा। अगर हम जिसको पूरी साइंस पढ़ा देते हैं तो अगर 10 नंबर की साइंस आती है तो 11 नंबर सही कराता है। एक बच्चा कहा सर 10 नंबर की साइंस सुपर टेट में उत्तर प्रदेश के पेपर में आई, तो एक बच्ची पेपर दे के आई, कही सर हमारे तो 11 सही हो गए। हम कहे आए साइंस क्वेश्चन 10 आए, सही 11 कैसे हो गए? यानी कि साइंस के दम पे एक क्वेश्चन इन्वायरमेंट ईवीएस का भी सही कराई। तो इसलिए अगर हमसे पढ़ोगे तो 10 में 11 आएंगे, 10 में 9 नहीं आएंगे। समझ में आई बात? बोलो मेरे लाल, सब लोग बोलो भाई, क्लियर है? सब लोग बोलो बोलो बोलो। क्या बताएं भैया, क्लियर? बोलो भैया, सब लोग बोलो मेरे लाल, लाल बाल पाल, सभी लोग बोलो। नेक्स्ट नेक्स्ट मॉक में भी नहीं आए सर आप, मॉक में भी नहीं आए आप, पहले क्यों नहीं आए? हे भगवान, हमको भी बड़ा रोना आ रहा है, लेकिन कहाँ करें, पहले नहीं आ पाए। ठीक है, चलो ध्यान दो। नेक्स्ट नेक्स्ट पे आते हैं तो arsenic, antimony, bismuth, antimony bismuth को घूसा मार के किनारे करो। अब क्या होगा, नाइट्रोजन हो गया, ऑक्सीजन। हाँ देखो, ऑक्सीजन फैमिली की अगर बात करें तो ऑक्सीजन से कौन कौन से एलिमेंट आते हैं, ध्यान दो। ऑक्सीजन से एलिमेंट की जब हम बात करते हैं तो ऑक्सीजन आता है, सल्फर आता है, सेलेनियम आता है, टेलेनियम आता है, पोलोनियम आता है। इससे क्या कहते हैं, दो तीन क्वेश्चन है जो आपको याद रखना है। ऑक्सीजन जीवनदायिनी गैस कहते हैं, सबको पता है।
जीवन दायिनी गैस कहा जाता है, ये तो बच्चा बच्चा जानता है। आग लगा देते हैं, आग लग गई, आग लगा दिया, आग लगा दिया भाई, तो ये भी किसके कारण? ऑक्सीजन के कारण। सल्फर के कारण अगर बात करें तो सल्फर याद रखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन बनेगा। सल्फर को बेटा गंधक कहा जाता है, क्या कहते हैं? गंधक कहते हैं। गंधक की अगर बात करें तो इसके कारण गंध आती है, जैसे तीन चीजें। सबसे ज्यादा सल्फर किसमें होता है? नंबर एक, नंबर एक पे सबसे ज्यादा होता है सरसों में। दूसरे नंबर पे जो होता है वो होता है प्याज में। किसमें होता है? प्याज में, ठीक। और तीसरे नंबर पे जो होता है वो लहसुन में। इनमें जो गंध आती है ये सल्फर के कारण ही आती है। किससे आती है? सल्फर के कारण। सल्फर जो होता है ये परागकण में पाया जाता है। किसमें पाया जाता है? परागकण में। परागकण का रंग पीला होता होता नहीं होता है? और ये पीला कलर जो होता है वो सल्फर के कारण ही होता है। किसके कारण? सॉरी, पीला कलर की अगर बात करें तो पीला किसके कारण होता है? सल्फर के कारण, याद रखिएगा, ठीक। यहाँ पे आ जाओ। तो टेलेनियम पोलोनियम में ऐसा कुछ नहीं, पोलोनियम एक चीज इससे एक फैक्ट है, इसके सर्वाधिक समस्थानिक होते हैं, सबसे ज्यादा समस्थानिक, पूरे केमिस्ट्री में सबसे ज्यादा समस्थानिक। तो सर्वाधिक समस्थानिक किसके होते हैं ये आपसे पूछा जाए तो सर्वाधिक समस्थानिक की अगर बात करें तो पोलोनियम के होते हैं। कितने होते हैं? ट्वेंटी सेवन होते हैं, ठीक। हाँ बहुत अच्छे, क्लियर, काम खत्म। बोलो काम खत्म खत्म खत्म। देखो नेक्स्ट, अब सल्फर के बाद आ जाओ किस पे? फ्लोरीन पे आ जाओ भाई। Fluorine, chlorine, bromine, iodine, astatine. देखो भाई समझो, फ्लोरीन की अगर बात करें तो याद रखिए फ्लोरीन जो होती है इसकी विद्युत ऋणात्मकता इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे ज्यादा होती है। विद्युत ऋणात्मकता अगर आपसे पूछा जाए कि विद्युत ऋणात्मकता सब सर्वाधिक किसकी होती है तो विद्युत ऋणात्मकता सर्वाधिक किसकी होती है? तो विद्युत ऋणात्मकता की अगर बात करें तो सर्वाधिक किसकी है? तो फ्लोरीन की। अब देखो यहाँ पे क्वेश्चन पूछ लेता है, विद्युत ऋणात्मकता का घटता क्रम क्या होता है? तो विद्युत ऋणात्मकता का घटता क्रम, विद्युत ऋणात्मकता का घटता क्रम का घटता क्रम देख लेते हैं। तो इसके घटते क्रम की अगर हम बात करें तो इसका घटता क्रम क्या होता है? तो यहाँ पे सबसे पहले नंबर पे बेटा जो आएगा वो आएगा फ्लोरीन, फ्लोरीन से कम होता क्लोरीन, क्लोरीन से कम होता ब्रोमीन, ब्रोमीन से कम होता आयोडीन। ये बच्चा घटता क्रम हो गया। सबसे ज्यादा क्लोरीन की अगर बात करें तो इसकी इलेक्ट्रॉन बंधुता सबसे ज्यादा होती है, इलेक्ट्रॉन बंधुता, इलेक्ट्रॉन बंधुता सर्वाधिक होती है। अब आपसे ये भी पूछ लेता है कि इलेक्ट्रॉन बंधुता का घटता क्रम क्या होगा, तो इलेक्ट्रॉन बंधुता का घटता क्रम क्या होगा, तो ये यहाँ नोट कर लेते हैं। इलेक्ट्रॉन बंधुता का घटता क्रम, घटता क्रम, घटता क्रम क्या होगा? तो इलेक्ट्रॉन बंधुता का घटता क्रम देखें तो इलेक्ट्रॉन बंधुता का घटता क्रम में पहले नंबर पे chlorine, then fluorine, then bromine, then iodine, ठीक, ये आएगा। तो ये इसका घटता क्रम होगा। समझ में आई बात? तो ये इसका घटता क्रम है और यहाँ पे इसका घटता क्रम है, ठीक। ये चीज क्लियर हो गई? बोलो भाई, बोलो, क्लियर? सब लोग बोलो भाई। कौन खुद से बातें चल रहा कर रहा? बहुत अच्छे। अब थोड़ा आयोडीन के बारे में जान लो। आयोडीन क्या है? आयोडीन के बारे में अगर देखें तो ध्यान दो, आयोडीन जो होता है, आयोडीन, आयोडीन की अगर हम बात करें, ये लग नहीं रहा आयोडीन क्योंकि हमारी राइटिंग थोड़ी बहुत अच्छी है। आयोडीन, आयोडीन की अगर बात करें तो आयोडीन जो है ये सबसे ज़्यादा समुद्रों से प्राप्त किया जाता है, ठीक। आयोडीन समुद्री घास का सबसे बड़ा स्रोत है, या समुद्री घास कह लो या क्या कहते हैं शैवाल कह लो, ठीक। समुद्री घास भी इसे कहा जाता है, शैवाल भी इसे कहा जाता है। यही इसके सर्व सबसे बड़े स्रोत होते हैं। क्या होते हैं? सबसे बड़े स्रोत होते हैं। अगर पूछा जाए सबसे बड़ा स्रोत है तो कौन सा है, तो ये। अब किस कौन से शैवाल से सबसे ज्यादा आयोडीन प्राप्त की जाती है, तो एक शैवाल है जिसका नाम है लेमेनेरिया। लेमेनेरिया क्या है बेटा? ये शैवाल है। लेमेनेरिया शैवाल जो होता है इससे सर्वाधिक आयोडीन प्राप्त होती है। क्या? सर्वाधिक आयोडीन प्राप्त होती है। तो सर्वाधिक आयोडीन प्राप्त होती है किससे प्राप्त होती है? तो सर्वाधिक आयोडीन किससे प्राप्त होती है? तो आपका लेमिनेरिया से, ठीक। नेक्स्ट, नेक्स्ट आ जाओ बेटा। नेक्स्ट पे अपना आता है अक्रिय गैसें। अक्रिय गैसें यानी कि नोबल गैस कौन सी हैं? तो इसमें आता है helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, ठीक। ये ये गैसें होती हैं। इनमें सबसे पहला पॉइंट, अगर आपसे हीलियम के बारे में पूछा जाए तो आपसे क्वेश्चन करेगा सबसे हल्की गैस कौन सी है। तो जब आपसे क्वेश्चन पूछा जाए सबसे हल्की गैस कौन सी है तो आंसर क्या होगा? तो आंसर होगा हीलियम। दूसरी चीज, दूसरी खास बात, या दूसरी दूसरी ब्रह्मांड में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है, ब्रह्मांड में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है, दूसरी ब्रह्मांड में सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है, सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है, ये भी याद रखना। अब सवाल ये उठता है पहली कौन सी पाई जाती है, तो पहली पे अगर हम बात करें तो पहली कौन सी पाई जाती है, तो सबसे पहली जो पाई जाने वाली गैस है ब्रह्मांड में वो हाइड्रोजन है। तो याद रखिएगा हाइड्रोजन ब्रह्मांड में सर्वाधिक पाई जाती है। ब्रह्मांड ब्रह्मांड में सर्वाधिक पाई जाती है। किसमें? ब्रह्मांड में सर्वाधिक पाई जाती है। तो अगर ये पूछा जाए सर्वाधिक पाई सर्वाधिक पाई जाती है जाती है, तो अगर ये पूछा जाए कौन सी गैस, गैस याद रखिएगा गैस, तो कौन सी गैस सर्वाधिक ब्रह्मांड में पाई जाती? तो हाइड्रोजन। दूसरी सबसे ज्यादा कौन सी पाई जाती है? तो आंसर होगा हीलियम। कौन सा आंसर होगा? हीलियम होगा। क्या होगा? हीलियम। अब देखो हीलियम जो है सबसे हल्की है, इसलिए ये मान लिया जाता है कि इसको भी टायरों में भर सकते हैं। ठीक, अब देखो यहाँ पे देखो नियॉन, नियॉन की अगर बात करें तो नियॉन का यूज किसमें होता है? तो इसका यूज बल्ब में होता है, बल्ब में। लेकिन बेटा कौन से बल्ब? जिन बल्ब का यूज सिग्नल में करते हैं। किसमें करते हैं? सिग्नल में करते हैं, यानी कि सिग्नल कम्युनिकेशन जो होता है, जैसे आप एरोप्लेन देख लो, टावर पे लगा बल्ब देख लो, उनमें सब में जो बल्ब जलते दिखते हैं वो नियॉन। आखिर क्यों ऐसा होता है? क्योंकि नियॉन जो होता है ये बच्चा लुमिनस इफेक्ट जो होता है उसको बढ़ा देता है। लुमिनस इफेक्ट क्या मतलब? प्रदीप्त प्रभाव जो होता है, यानी कि जो चमक होती है उसको बढ़ा देता है। इस चमक को बढ़ाने के कारण ही हम इसको कहते हैं कि लुमिनस इफेक्ट को क्या करता है? बढ़ा देता है। आर्गन की अगर बात करें तो आर्गन पे आ जाओ। आर्गन जो बेटा होता है, आर्गन का यूज किसमें होता है? आर्गन डोमेस्टिक बल्बों में यूज होते हैं। डोमेस्टिक बल्ब का मतलब क्या होता है? जो घरेलू बल्ब होते हैं उनमें यूज किया जाता है। क्रिप्टॉन जेनान की ऐसी कोई खास बात नहीं है, रेडान की खास बात है। क्या खास बात है? यह वायुमंडल में अपने नहीं होती है, यह वायुमंडल में वायु यह वायु मंडल में वायुमंडल में नहीं पाई जाती है, वायुमंडल में नहीं पाई जाती है, तो यह वायुमंडल में नहीं पाई जाती है। ठीक है, यह याद रखिएगा, नहीं पाई जाती है। ठीक, दूसरी चीज, भूकंप जब बेटा आता है, याद रखना ये नोट, भूकंप आता है, भूकंप आने पर आने पर वायुमंडल में, भूकंप आने पर वायुमंडल में वायुमंडल में पाई जाती है, सक्रिय होती है या कह सकते हो पाई जाती है। ठीक, सक्रिय हो जाती है। तो भूकंप आने पर वायुमंडल में पाई जाती है, अदरवाइज पाई नहीं जाती। पीरियोडिक टेबल खल्लास। बताओ भैया, हैंक तो नहीं हुआ दिमाग? सांस फूल गई मेरी बोलते बोलते। बोलो, दिमाग तो हैंक नहीं हुआ तुम लोगों का?
बोलो भैया, सब खिचड़ी हो गया है। अब हम सोच रहे हैं अब क्लास को छोड़ देते हैं, अब आप लोग सेल्फ स्टडी करिए, थोड़ा बहुत एमसीक्यू कराएँगे, तीन बजे क्या कहते हैं एमसीक्यू कर लीजिएगा। पीरियोडिक टेबल इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट हमने पढ़ा दिया है, समझ रहे हो। अगर हम अब क्या कहते हैं लॉजिकल केमिस्ट्री में जाएँगे तो आप लोग बहुत कंफ्यूज हो जाओगे, समय है नहीं, उसमें थोड़ा दिमाग खर्चा करना पड़ेगा। इसमें आपको जितनी चीज़ें बताएँ एक बार रिव्यू कर लोगे, एक बार याद कर लोगे, पढ़ लोगे, तो थोड़ा क्या कहते हैं आप लोगों को चीज़ें तैयार हो जाएँ। मज़ा तो बेटा आ रहा, लेकिन लॉजिकल केमिस्ट्री में थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा जहाँ समझाने वाली चीज़ें, इसलिए आप गलत हो जाएँगे, गलत कराएँगे क्वेश्चन, इसलिए मैं रिस्क लेना नहीं चाहता हूँ। नहीं तो अपने को क्या है, अपने को हम तो पढ़ाने आए ही हैं, हम वो भी पढ़ा देंगे, समझ रहे हो, उसमें तो कोई बुरी बात थोड़ी ना है। हाँ, तो थोड़ा इसलिए मैं कह रहा हूँ थोड़ा आप अपने दिमाग को रिलैक्स दीजिए, इसको एक बार रीड भी कर लीजिए आप लोग। अभी मैं पीडीएफ तुरंत अपलोड कर दूंगा, पीडीएफ डाउनलोड कर करके इसको आप रीड कर लीजिएगा, तो सारी चीज़ें क्या कहते हैं वर्क एनर्जी पावर छोड़ दीजिए, उससे एक क्वेश्चन कभी कभार आता, भूल जाइए उसको, ना समय मिला है ना हम करा पाए, इसके लिए हम देवी जी आपसे क्षमा चाहते हैं, ठीक। लेकिन उससे रेयर से रेयर चांसेस है क्वेश्चन आएगा, ठीक है। हाँ, इसलिए क्या कहते हैं, देखिए बेटा हमने अपना अंतिम सांस तक कह सकते हैं ना, देख रहे हो सांस फूल गई, हमने अंतिम सांस तक क्या कहते हैं आप लोगों के लिए सब कुछ करने की कोशिश किया है। जितना कम समय का अभाव था, जितना कम समय था, जितना हमें समय मिला, उस समय में इतनी चीज़ों को इतना बेहतर ढंग से जितना डिलीवर कर, कर पाए हम, उतना हमने प्रयास किया। फिर भी अगर आप लोगों को लगता है हमसे कोई गलती हुई हो तो क्षमा कीजिएगा, क्योंकि अब हम लोग एक दूसरे से बिल्कुल क्या कहते हैं मतलब इस बैच से हम लोग अलग हो रहे हैं, लेकिन उम्मीद है आप लोग यूट्यूब पे हमें दिखते रहेंगे, यूट्यूब पर मिलते रहेंगे, हमको बड़ा अच्छा लगेगा। और हाँ, कोशिश अभी तो मैं ये कमिटमेंट नहीं कर सकता हूँ कि अभी पता चलेगा कि पेपर कैसा, पेपर दे के आइएगा। कितने लोगों का कल पेपर है जरा बताइए, पेपर कल कितने लोगों का है? हाँ देखिए बेटा, कमी निकालना है, जैसे कोई भी हो, किसी के, के अंदर हम कमी ढूंढने लगे तो बहुत सारी कमी निकाल सकते हैं, नॉट कोई भी परफेक्ट नहीं होता है, ठीक है, तो कमी निकाल सकते हैं। वही वाली शायरी याद रखो, शिकवा तो बहुत है गालिब, क्योंकि हम मिले तो सही, अगर मिलते ही नहीं तो क्या शिकवा होते, क्या शिकायत होती, ठीक। तो अब क्या कहते हैं ना एक दूसरे पे दोष, मतलब आप लोग ऐसा कर नहीं रहे हैं जैसे ये सलाह दे रहे हैं। कभी भी बेटा क्या करें, जीवन में हमेशा याद रखें, दूसरे पे दोष लगाने से अपने काम सिद्ध नहीं होते हैं, थोड़ा बस डायरेक्शन और रास्ते को बदलने की ज़रूरत पड़ती। लगता है कि आप हमारे हमारे अनुरूप हैं तो हम आपके रास्ते में आपके सफ़र के साथ चलेंगे, लगता है आप हमारे विपरीत हैं तो हम अपने रास्ते पे अलग चलेंगे, फ़र्क इतना होता है, ठीक। हाँ, बहुत अच्छे। हाँ, तो आप सभी लोग <laughs> <laughs> तो देखिए, आप सभी लोगों को बहुत बहुत शुक्रिया। आप सभी लोग, कल मैं सुबह सुबह ही उठूँगा, ईश्वर से प्रार्थना करूँगा, तो मैं सबसे पहले ईश्वर से मांगूँगा कि जो बच्चे पढ़ के हमसे जा रहे हैं, जो बच्चे हमसे पढ़ रहे हैं, वो तो कम से कम जाएँ तो स्कोर करके आएँ, क्योंकि अब हम तो कहते हैं सभी का कल्याण हो, ठीक, वसुधैव कुटुंबकम की बात हम भी कहते हैं, लेकिन इसलिए जिसने हमसे पढ़ा, जो हमसे जुड़ा है, उसके हम इमोशंस भी जानते हैं, उसके इमोशन का हम पर प्रभाव भी पड़ेगा। तो सबसे पहले प्राइमरी प्राथमिकता तो हम उन्हीं को देते हैं, समझ रहे हैं? हाँ, तो इसलिए क्या कहते हैं, आप सभी लोग जितने लोग हैं, ये सभी लोग विशेष तौर पे इस चीज़ का याद रखें। सभी लोग आराम से जाइएगा, कूल माइंड करके जाइएगा, बिल्कुल बर्डन मत लीजिएगा। आप सोचिए कि जितना हमने पढ़ा है, बहुत पढ़ा है, वही हमारे लिए सफिशिएंट। पेपर को प्रेशर से बिल्कुल सॉल्व नहीं करेंगे। टाइम मैनेजमेंट पहले बना लेंगे आज ही, जिनका कल पेपर है, कि हमें रीजनिंग पे कितना समय खर्च करना है, हमें जीएस पे कितना समय खर्च करना है, हमें मैथ पे कितना समय खर्च करना है, हमें मतलब हिंदी पे कितना समय खर्च करना। तो ये ज़रूरी है आप सभी लोगों के लिए। बिल्कुल दुआ करेंगे मेरे लाल सब। देखिए, हम जब दुआ करते हैं तो अब सबके लिए दुआ करते हैं, सब क्या कहते हैं सफल हों। मैं तो यही कहूँगा, हमारे साथ जितने लोग एनरोल हैं सभी लोगों का सिलेक्शन हो। हम तब मिलने आएँगे Bihar आपसे, जब मिलने आएँगे और सभी लोग सेलेक्टेड होंगे तो एक मास्टरों के साथ मास्टर ऑफ मास्टर भी जब होगा, यानी कि मास्टर के साथ जब मास्टर ऑफ मास्टर होगा, तब क्या कहते हैं एक ग्रैंड पार्टी हम लोग करेंगे, तो मजा आएगा। ठीक है, हाँ, तो उम्मीद है आप सभी लोग मास्टर बनेंगे और आप लोगों के सपने को ईश्वर जरूर साकार करेगा। लेकिन आप सभी लोग पूरे धैर्य के साथ कूल माइंड होके जाइएगा, ये मैं बार-बार कह रहा हूँ, बिल्कुल बर्डन ना लीजिएगा। आप सभी लोगों को good luck, all the best. सब लोग क्या कहते हैं अच्छे से जाएँ, अच्छे से पेपर संपन्न करें। जो हमें लाइव देख रहे हैं वो भी, जो नहीं देख रहे हैं उनको भी ऑल द बेस्ट, और जो नहीं देखेंगे उनको भी ऑल द बेस्ट। सबको क्या कहते हैं, सबका कल्याण हो। धन्यवाद सभी लोगों को, बहुत बहुत thank you, all the best, good luck, bye bye.